ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं सुषमा श्रीवास। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। राज्य सरकार ने सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने वाले लोगों के खिलाफ राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के तहत कार्रवाई करने की अधिसूचना जारी की। भाजपा के प्रतिनिधिमंडल ने आज नई दिल्ली में केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी से मुलाकात कर रायपुर स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट में व्याप्त कथित भ्रष्टाचार के संबंध में ज्ञापन सौंपा। आज से मनाया जा रहा है सड़क सुरक्षा सप्ताह। पहले दिन प्रदेश के विभिन्न जिलों में यातायात पुलिस ने जागरूकता रैली निकालकर लोगों को यातायात नियमों के प्रति किया जागरूक। और स्वामी विवेकानंद की जयंती पर कल मुख्यमंत्री रायपुर में स्वामी विवेकानंद स्मारक डे भवन के जीर्णोद्धार कार्यों का शुभारंभ करेंगे। अब समाचार विस्तार से। राज्य सरकार ने सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने वाले लोगों के खिलाफ राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के तहत कार्रवाई करने की अधिसूचना जारी की है। इसके तहत किसी भी जिले में सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने की शिकायत मिलने पर उस थाने की पुलिस संबंधित व्यक्ति को तत्काल गिरफ्तार कर सकती है। साथ ही घटना से संबंधित प्रतिवेदन पुलिस अधीक्षक को भेजा जाएगा, जिस पर जिला कलेक्टर राज्य सुरक्षा कानून के तहत कार्रवाई करने की अनुशंसा करेंगे। छत्तीसगढ़ तेलंगाना सीमा पर बीजापुर और सुकमा जिले में सुरक्षा बलों द्वारा माओवादियों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई किए जाने की खबर मिल रही है। हमारे संवाददाता ने बताया कि इस इलाके में सुरक्षा बलों ने माओवादियों के खिलाफ बड़ा ऑपरेशन शुरू किया है। इस बारे में विस्तृत जानकारी की प्रतीक्षा है। इस बीच मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी जिले के कातुलझोरा के जंगल से सुरक्षा बलों ने विस्फोटक बरामद किया, जिसे मौके पर ही निष्क्रिय कर दिया। भारतीय जनता पार्टी के प्रतिनिधिमंडल ने आज नई दिल्ली में केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी से मुलाकात की। इस दौरान प्रतिनिधिमंडल ने केंद्रीय मंत्री को रायपुर स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट में व्याप्त कथित भ्रष्टाचार के संबंध में ज्ञापन सौंपा। प्रतिनिधिमंडल में लोकसभा सांसद सुनील सोनी, राज्यसभा सांसद सरोज पांडेय और पूर्व मंत्री राजेश मूणत शामिल थे। इस बीच भारतीय जनता पार्टी ओबीसी और युवा मोर्चा की संयुक्त बैठक आज भाजपा प्रदेश कार्यालय कुशाभाऊ ठाकरे परिसर में हुई। बैठक में प्रदेश प्रभारी ओम माथुर, प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव, नेता प्रतिपक्ष नारायण चंदेल, राष्ट्रीय महामंत्री और प्रतापगढ़ सांसद संगमलाल गुप्ता सहित ओबीसी और युवा मोर्चा के पदाधिकारी शामिल हुए।
भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव ने कहा है कि राज्य की कांग्रेस सरकार ने आर्थिक विकास नहीं करके राज्य को कर्ज के बोझ से दबा दिया है। यहां औद्योगिक विकास की प्राथमिक सुविधाएं भी लोगों को नहीं मिल पा रही है। साथ ही निवेशक छत्तीसगढ़ में निवेश के लिए तैयार नहीं है। राज्य सरकार ने एक लाख लोगों को नए निवेश से रोजगार दिलाने का दावा किया था, जबकि सिर्फ तीन हजार लोगों को ही रोजगार मिल पाया है। वहीं सरकार ने बयानवे हजार करोड़ रूपए के निवेश का दावा किया था, लेकिन सिर्फ चार हजार करोड़ रूपए का निवेश ही अब तक किया गया है। उन्होंने आरोप लगाया कि प्रदेश में कानून व्यवस्था की स्थिति अच्छी नहीं है और लगातार अपराध बढ़ रहे हैं। वहीं भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता संदीप शर्मा ने कहा है कि सोसायटी से धान उठाव में लापरवाही बरती जा रही है। इससे खरीदी केंद्रों में धान जाम हो गया है और किसानों को टोकन नहीं मिल पा रहा है। उन्होंने दावा किया कि सरकार की ओर से कहा गया है कि अब तक सतहत्तर फीसदी धान का उठाव कर लिया गया है, जबकि वास्तव में ऐसा नहीं है। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय आज से सत्रह जनवरी तक देशभर में सड़क सुरक्षा सप्ताह का आयोजन कर रहा है। इसका उद्देश्य सड़क सुरक्षा के मद्देनजर आम जनता को जागरूक करना और सभी संबद्ध पक्षों को अवसर प्रदान करना है। इधर छत्तीसगढ़ में भी राजधानी रायपुर सहित विभिन्न जिलों में सड़क सुरक्षा सप्ताह के तहत विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। रायपुर में कलेक्ट्रेट चौक स्थित छत्तीसगढ़ महतारी की प्रतिमा के पास यातायात पुलिस ने जागरूकता रैली निकाली। इस दौरान लोगों को हेलमेट पहनने और यातायात नियमों का पालन करने के प्रति जागरूक किया गया। वहीं कोरिया जिले में बैकुंठपुर बस स्टैंड के पास सड़क सुरक्षा सप्ताह जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम में लोगों को सड़क सुरक्षा से संबंधित नियमों की जानकारी दी गई। इसी तरह जांजगीर चांपा जिले में यातायात सड़क सुरक्षा के तहत यातायात मॉडल बनाओ प्रतियोगिता आयोजित की गई, जिसमें स्कूली छात्र छात्राओं ने भाग लिया। कल स्वामी विवेकानंद की जयंती है। इसे राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल कल रायपुर के गांधी मैदान में आयोजित कार्यक्रम में स्वामी विवेकानंद स्मारक डे भवन के जीर्णोद्धार कार्यों का शुभारंभ करेंगे। कार्यक्रम की अध्यक्षता रामकृष्ण मिशन विवेकानंद शैक्षणिक और अनुसंधान संस्थान पश्चिम बंगाल के कुलपति स्वामी सर्वोत्तमानंद महाराज करेंगे। गौरतलब है कि राज्य सरकार ने रायपुर में स्वामी विवेकानंद के निवास स्थान डे भवन को स्मारक के रूप में संरक्षित करने का निर्णय लिया था। राज्यपाल अनुसुईया उइके और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने स्वामी विवेकानंद की जयंती पर उन्हें नमन किया है और देश तथा प्रदेशवासियों को राष्ट्रीय युवा दिवस की शुभकामनाएं दी हैं। अपने संदेश में उन्होंने कहा है कि स्वामी विवेकानंद के विचारों ने संपूर्ण समाज को एक नई राह दिखाई है। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी।
रायपुर से सुन रहे हैं।
छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle CG AIR news और हमारा यूट्यूब चैनल है Chhattisgarh AIR News. तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। भेंट मुलाकात कार्यक्रम के तहत मुख्यमंत्री भूपेश बघेल आज धमतरी जिले के सिहावा विधानसभा क्षेत्र के खिसोरा और बेलर गांव पहुंचे। इस मौके पर उन्होंने खिसोरा में छह स्वतंत्रता सेनानियों देवनाथ पटेल, थानूराम बंसोड़, ताराचंद साहू, अलखराम पटेल, माधोराम पटेल और भूकेलाल पटेल की प्रतिमाओं का अनावरण किया। वहीं करेली बड़ी को उप तहसील का दर्जा देने, मगल रोड में अनुविभागीय अधिकारी राजस्व का लिंक कोर्ट सप्ताह में दो दिन शुरू करने और खिसोरा में प्राथमिक कृषि साख सहकारी समिति खोलने की घोषणा की। वहीं मुख्यमंत्री ने बेलर गांव में सामुदायिक भवन निर्माण और बाजार कुर्रीडीह में धान खरीदी केन्द्र खोलने का भी ऐलान किया। वन मंत्री मोहम्मद अकबर ने कहा है कि वनों के संरक्षण, संवर्धन और विकास के कार्य में विभागीय अधिकारी अपनी भागीदारी सुनिश्चित करें। श्री अकबर ने नवा रायपुर में डीएफओ कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए कहा कि अधिकारी हाथी प्रभावित क्षेत्रों में लोगों को मानव हाथी द्वंद्व से बचाने जागरूक करें और इन क्षेत्रों में लोगों को आवाजाही के प्रति सतर्क करें। वहीं वन मंत्री ने आज कबीरधाम जिला कलेक्टोरेट में आयोजित एक कार्यक्रम में तेरह नई सेवा सहकारी समितियों के लिए तीन करोड़ बत्तीस लाख रूपए की लागत से बनने वाले कार्यालय सह गोदाम भवन की आधारशिला रखी। छत्तीसगढ़ के प्रथम घुड़सवार रेजिमेंट राष्ट्रीय कैडेट कोर एनसीसी द्वारा इन दिनों भिलाई में संयुक्त वार्षिक प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया जा रहा है। प्रशिक्षण शिविर के दूसरे दिन आज कैडेटों ने योग और व्यायाम के बाद आकर्षक मार्च पास्ट किया। वहीं कैडेटों को रायफल के उपयोग की जानकारी देने के साथ ही निशानेबाजी का भी प्रशिक्षण दिया गया। शिविर में कैडेटों को बैंकिंग सेवाओं के तहत साइबर अपराधों से बचने के बारे में जागरूक किया गया। राजधानी रायपुर में आयोजित तीन दिवसीय राज्य स्तरीय छत्तीसगढ़िया ओलंपिक खेलों का कल समापन हो गया। समापन समारोह को संबोधित करते हुए खेल मंत्री उमेश पटेल ने कहा कि राज्य सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों में लुप्त हो रहे खेलों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से राज्य में पहली बार छत्तीसगढ़िया ओलंपिक की शुरूआत की है।
इसके तहत फुगड़ी, बिल्लस, भंवरा, बाटी, कबड्डी, लंगड़ी, पिट्टुल सहित चौदह पारंपरिक खेलों को शामिल किया गया है। बीते 16 अक्टूबर से आयोजित छत्तीसगढ़िया ओलंपिक खेलों में बच्चे, बुजुर्ग सहित विभिन्न आयु वर्ग के लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। राज्य स्तरीय प्रतियोगिताओं में पहला, दूसरा और तीसरा स्थान हासिल करने वाले विजेताओं को प्रमाण पत्र प्रदान किया गया। और अब कुछ खबरें संक्षेप में। राज्यपाल अनुसुईया उइके ने ओडिशा प्रवास के दौरान आज ओडिशा के राज्यपाल प्रोफेसर गणेशी लाल से सौजन्य भेंट की। इस दौरान दोनों राज्यपालों के बीच विभिन्न समसामयिक विषयों पर चर्चा हुई। पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की पुण्यतिथि पर आज रायपुर के कचहरी चौक स्थित उनकी प्रतिमा पर महापौर एजाज ढेबर ने माल्यार्पण कर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। अखिल भारतवर्षीय यादव महासभा के छत्तीसगढ़ प्रमुख भुवनेश्वर यादव ने आज रायपुर में आयोजित पत्रकारवार्ता में केंद्र सरकार से मांग की है कि देशभर में जातिगत जनगणना कर यादव समाज को आरक्षण दिया जाए। साथ ही सेना में अहीर रेजिमेंट का गठन किया जाए। जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ ने नारायणपुर में बीते दिनों दो पक्षों के बीच हुए विवाद की जांच के लिए सत्रह सदस्यीय समिति गठित की थी, जिसकी रिपोर्ट आज पेश की गई। पार्टी की विधायक रेणु जोगी ने आज रायपुर में आयोजित पत्रकारवार्ता में इस मामले की जांच हाईकोर्ट के जज की अध्यक्षता में गठित समिति से कराने की मांग की है। सक्ती जिले के कांसा गांव स्थित एक स्कूल की अलमारी में रखी तेजाब की बोतल गिरने से बारहवीं कक्षा की दो छात्राएं झुलस गईं। इनमें से एक छात्रा को बिलासपुर रेफर किया गया है। वहीं एक अन्य छात्रा का इलाज डभरा के अस्पताल में चल रहा है। वैगन रिपेयर शॉप रायपुर के मुख्य कर्मशाला प्रबंधक के बैंक खातों से लगभग एक करोड़ अस्सी लाख रुपए की वित्तीय अनियमितता करने के मामले में पुलिस ने कार्यालय अधीक्षक सहित दो अन्य लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की है। केंद्र सरकार के सांस्कृतिक मंत्रालय के तहत South Central Zone Cultural Centre Nagpur, Bhilai इस्पात संयंत्र और खैरागढ़ विश्वविद्यालय के सहयोग से आचार्य पंडित विमलेन्दु मुखर्जी की स्मृति में तीन दिवसीय राष्ट्रीय संगीत महोत्सव का आयोजन कल बारह जनवरी को भिलाई में किया जाएगा। आदिवासी लोक कला अकादमी और छत्तीसगढ़ संस्कृति परिषद की ओर से नौ दिवसीय चित्रकला शिविर का शुभारंभ कल रायपुर के महंत घासीदास स्मारक संग्रहालय परिसर में हुआ। रामकथा पर आधारित यह चित्रकला शिविर 18 जनवरी तक चलेगा। बालोद के जिला रोजगार और स्वरोजगार मार्गदर्शन केंद्र पाकुरभाट में आगामी 20 जनवरी को प्लेसमेंट कैंप का आयोजन किया जाएगा। कोरिया जिले में जनपद पंचायत के मुख्य कार्यपालन अधिकारी को हटाने की मांग को लेकर जनप्रतिनिधियों ने आज जनपद पंचायत के मुख्य द्वार पर धरना प्रदर्शन किया। बिलासपुर जिले के अमोरा गांव में स्कूल की छुट्टी के बाद मेला घूमने जा रही दो सगी बहनें ट्रक की चपेट में आ गईं। इस हादसे में एक बहन की मौके पर ही मौत हो गई, वहीं दूसरी बहन गंभीर रूप से घायल हो गई है।
रायगढ़ जिले के जूट मिल थाना क्षेत्र में ट्रक की चपेट में आने से मोटरसाइकिल सवार एक व्यक्ति की मौत हो गई। और मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर के जिला कलेक्टर पीएस ध्रुव ने आज धान उपार्जन केन्द्र बंजी में निरीक्षण के दौरान एक सौ ग्यारह बोरा बदरा मिश्रित धान जब्त किया। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। राज्य सरकार ने सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने वाले लोगों के खिलाफ राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के तहत कार्रवाई करने की अधिसूचना जारी की। भाजपा के प्रतिनिधिमंडल ने आज नई दिल्ली में केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी से मुलाकात कर रायपुर स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट में व्याप्त कथित भ्रष्टाचार के संबंध में ज्ञापन सौंपा। आज से मनाया जा रहा है सड़क सुरक्षा सप्ताह। पहले दिन प्रदेश के विभिन्न जिलों में यातायात पुलिस ने जागरूकता रैली निकालकर लोगों को यातायात नियमों के प्रति किया जागरूक। और स्वामी विवेकानंद की जयंती पर कल मुख्यमंत्री रायपुर में स्वामी विवेकानंद स्मारक डे भवन के जीर्णोद्धार कार्यों का शुभारंभ करेंगे। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।